ओम शांति फ्रेंड्स। कई बार आप सोचते होंगे कि हम रोज़ सैर करने जाते हैं, हम रोज़ मेडिटेशन भी कर रहे हैं, योगा भी करते हैं, आसन भी करते हैं, प्राणायाम भी करते हैं और भोजन भी ठीक ठीक खाते हैं, नेचुरोपैथी भी करते हैं, तो भी हमें बीमारी क्यों आई, ये ब्लड प्रेशर क्यों आ गया हमें, डायबिटीज़ क्यों आ गई, हमारे इतनी गैस क्यों बन रही है पेट में, है ना, हमें नींद प्रॉपर क्यों नहीं आ रही है। दोस्तों सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है हमारा व्यवहार। जैसे हमने पिछले पिछली टिप्स में भी बात की कि व्यवहार, आहार, विहार, उन सबसे इम्पोर्टेंट है व्यवहार, क्योंकि व्यवहार ही हमारा आहार डिसाइड करता है और व्यवहार ही हमारा विहार डिसाइड करता है। करेक्ट सारा व्यवहार है। कई बार आप मेडिटेशन कर रहे हैं, आप रोज़ सुबह चार बजे उठ के मेडिटेशन भी करते हैं, किंतु आप व्यवहार को परिवर्तन नहीं करते हैं। होता क्या है, व्यवहार बनता कैसे है हमारा? जब हम छोटे बच्चे होते हैं, दो तीन साल के बच्चे होते हैं, तो हम लगभग तीन, साढ़े तीन से चार साल की उम्र में हम उम्र में दूसरों को देखने लगते हैं। तीन साल की उम्र तक बच्चा अपने आप को अधिक देखता है, अपने ही अंदर अंतर्मुखी होता है, अंदर स्थित रहता है और अंदर से ही मुस्कुराता है, अंदर से ही खुश रहता है। कभी-कभी दूसरी एक्टिविटी से वो खुश होता है अल्पकाल के लिए, किंतु अंदर की खुशी उसकी काफ़ी होती है। किंतु जब बाहर से देखने लगता है, बच्चा स्कूल में जाने लगता है, टीचर का व्यवहार, दोस्तों का व्यवहार देखता है, तो जिस चीज़ में रिजल्ट आता है उससे वो इम्प्रेस होता है, वो उसको पैसिवली एक्सेप्ट कर लेता है। और 11 साल की उम्र तक हमारी हम इसको वो एक्सेप्ट करता रहता है, जिस बात से भी जिसमें रिजल्ट आता है, और उसे इम्प्रेस होकर उसे, जैसे कि मान लीजिए एक बच्चा है तीन साल का, साढ़े तीन चार साल का, देख रहा है कि उसकी माताजी कुछ दूसरे भाई बहनों को कह रहे हैं कि काम करो, ये काम करो, और वो काम नहीं कर रहे, कहना नहीं मान रहे। पिताजी आते हैं, गुस्सा करते हैं, एकदम सब लोग काम कर देते हैं, तुरंत काम हो जाता है। तो बच्चा इंप्रेस होता है, क्रोध करने से काम जल्दी होता है। ऐसे ही एक मदर को एक दिन देखता है, मदर कोई बात पे रो देती हैं तो पिताजी जल्दी से वो काम कर देते हैं। ऐसे ही भाई बहन दूसरे भाई बहनों को देखता है, स्कूल में जाता है, टीचर को देखता है, अपने फ्रेंड्स को देखता है, जहाँ रिजल्ट आता है उससे इम्प्रेस होता है। जल्दी जल्दी करने से काम जल्दी हो जाता है, चिंता करने से, बार बार कहने से काम जल्दी हो जाता है। तो इस और अपनी कभी कभी बात माता पिता को शेयर करते हैं, टीचर्स को शेयर करते हैं, लोग डांट देते हैं, आप ऐसे बात नहीं करो, ये बात मुझे ओपन में नहीं बताओ, तो बच्चा फिर शेयर करना बंद कर देता है। तो इस तरह से हमारी नेचर 11 साल की उम्र तक हमारी पर्सनैलिटी बन जाती है। फिर 11 साल में हमारे हार्मोन्स परिवर्तन होते हैं, और वो हार्मोन्स परिवर्तन हमारे जो कहते हैं ना, 11 साल के बाद प्यूबर्टी आती है, तो मेल लड़की उसके बाद उसमें male secondary male female characters आने लगते हैं और लड़के में सेकेंडरी मेल कैरेक्टर्स आने लगते हैं। वो लड़का दिखने लगता है, मूछें आने लगती हैं, बच्चे के शरीर में कुछ और परिवर्तन होने लगते हैं।
तो वो परिवर्तन उसके बाद उसके उस जैसे ही फिर बच्चा बड़ा होने लगता है, एडोलेसेंस में आता है, यंग एडल्ट बनता है, तो वो उसके जीवन में जो भी घटनाएं होती हैं उस चीज़ को और पक्का कर देती हैं, उससे हमारा व्यवहार बन जाता है। जैसे कई लोग हैं टाइप ए बिहेवियर के बन जाते हैं, हमेशा प्रेशर में रहते हैं, time pressure, work pressure, anxiety में रहते हैं। कई लोग चिंता में रहते हैं, हर बात में एंजाइटी उनको होती है। कई लोग बहुत सेंसिटिव हो जाते हैं, बहुत इमोशनल हो जाते हैं। कई लोग अपने मन की कोई बात शेयर ही नहीं करते हैं। तो दोस्तों इन्हीं से, इसी व्यवहार से बीमारियां पैदा होती हैं और हमें सभी बीमारियां, लगभग मन और तन की सभी बीमारियां इसी कारण पैदा होती हैं। जब तक इस व्यवहार को हम नहीं बदलेंगे, आप कितना मर्जी मेडिटेशन कर लीजिए, कितनी मर्जी योगा कर लीजिए, कितनी मर्जी आप आहार को चेंज कर लीजिए, सैर कर लीजिए, आपकी बीमारी नहीं निकलेगी। तो दोस्तों आने वाले कड़ियों में और बात करेंगे कैसे हम अपने व्यवहार को परिवर्तन करें। इसी से, इसी के साथ आपसे विदा लेते हैं। ओम शांति।